नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
टेट पास मेरिट लिस्ट व सीधी नियुक्ति पर छह हफ्ते में निर्णय। Jharkhand हाईकोर्ट ने वर्ष 2016 में टेट सफल अभ्यर्थियों की मेरिट लिस्ट और सीधी नियुक्ति पर राज्य सरकार को छह सप्ताह में विधि सम्मत निर्णय लेने का आदेश दिया है। बता दें, हाई कोर्ट के justice doctor S N Pathak की अदालत ने प्रार्थी परिमल कुमार व अन्य की ओर से दायर याचिका पर सुनवाई के बाद राज्य सरकार को उक्त आदेश दिया है। साथ ही राज्य सरकार को निर्देश देते हुए याचिका को निष्पादित कर दिया। इससे पूर्व प्रार्थियों की ओर से अधिवक्ता अमृतांश वत्सल ने पक्ष रखते हुए अदालत को बताया कि शिक्षा का अधिकार कानून बनाया गया, तीस छात्र पर एक शिक्षक का होना जरूरी है। वर्ष 2020-21 में सहायक शिक्षक के पंचानवे आठ सौ छियानवे स्वीकृत पद रिक्त थे। श्री वत्सल ने अदालत को बताया है कि वर्ष 2016 में Jharkhand सहायक शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2012 के तहत शिक्षक पात्रता परीक्षा ली गई। नियमावली का चैप्टर दो के अनुसार सहायक शिक्षक पद पर नियुक्ति के लिए राज्य सरकार या Jharkhand एकेडमिक काउंसिल परीक्षा आयोजित करेगी। टेट के सफल अभ्यर्थियों की जिलावार मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी तथा शिक्षक पद पर नियुक्ति की जाएगी। इसी नियमावली के तहत पहले भी टेट लिया गया तथा सफल अभ्यर्थियों की वर्ष तेरह, चौदह, पंद्रह में सीधी नियुक्ति भी की गई है। 28 जुलाई से शुरू होगा Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र 28 जुलाई से 4 अगस्त तक चलेगा। सदन में बतौर मंत्री बेबी देवी पहली बार मौजूद रहेंगी। बता दें, बेबी देवी Hemant सरकार की दूसरी मंत्री है जो निर्वाचन से पूर्व मंत्री बनी है। जगरनाथ महतो के निधन के बाद उनकी जगह मंत्री बनी बेबी देवी को उत्पाद मंत्री बनाया गया। मानसून सत्र के दौरान सरकार द्वारा सदन में कई विधेयक लाने की तैयारी की जा रही है। इसमें पिछले दिनों राजभवन से लौटाए गए कुछ विधेयक भी शामिल हैं। बता दें, अट्ठाईस जुलाई को सदन की कार्यवाही दिन के ग्यारह बजे से शुरू होगी। पहले दिन की औपचारिकता पूरी होने के बाद सोमवार इकतीस जुलाई ग्यारह बजे तक के लिए सदन की कार्यवाही स्थगित रहेगा। वहीं चार जुलाई तक चलने वाले Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र के दौरान सदन में प्रश्नकाल से लेकर सरकार द्वारा अनुपूरक बजट विनियोग विधेयक लाया जाएगा। दोनों ओर से बहस के बाद इसे सदन से पास कराने का प्रयास सरकार द्वारा किया जाएगा। मतदान प्रक्रिया बढ़ाने की तैयारी में जुटा चुनाव आयोग। लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारी को लेकर Ranchi में चुनाव आयोग का प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया गया। चुनाव के दौरान शहरी क्षेत्र में मतदान कम होने की शिकायतें आती रहती है, जिसे दूर करने में चुनाव आयोग जुट गया है। बता दें, आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश पर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय द्वारा इन दिनों निर्वाचन कार्य से जुड़े पदाधिकारियों को प्रशिक्षण कर अर्बन क्षेत्र में मतदान प्रतिशत बढ़ाने के तौर तरीके बढ़ाए जा रहे हैं। Jharkhand शिक्षा परियोजना कार्यालय सभागार में तीन दिनों तक चलने वाले इस प्रशिक्षण कार्यक्रम के जरिए चुनाव आयोग राज्य भर में 800 मास्टर ट्रेनर तैयार कर रहा है।
सड़क किनारे मिला युवती का शव। पश्चिमी सिंहभूम के मनोहरपुर प्रखंड के चिड़िया ओपी में एक युवती का शव बरामद हुआ है। जानकारी के मुताबिक युवती एक एनजीओ में काम करती थी। मुख्य सड़क युवती का शव नग्न अवस्था में बरामद होने से सनसनी फैल गई है। शव के पास ही उसके कपड़े पास ही पड़े थे। मंगलवार की सुबह शव को ग्रामीणों ने देखा। इसके बाद पुलिस को इसकी सूचना दी गई। युवती की पहचान कर ली गई है। परिजनों ने दुष्कर्म के बाद हत्या की आशंका जताई है। बता दें, एनजीओ के पदाधिकारी राजेश लागुरिया ने बताया है कि सोमवार को छोटा नागपुर थाना अंतर्गत चुर्गी गांव स्थित स्कूल में संस्था की तरफ से बच्चों के लिए एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। उसी कार्यक्रम में भाग लेने के लिए युवती अपने अन्य सहेलियों के साथ गई हुई थी। लोहरदगा जिले को राष्ट्रपति के हाथों मिला भूमि सम्मान। भूमि अभिलेखों के पूर्ण डिजिटलीकरण में उत्कृष्ट कार्य के लिए नई दिल्ली स्थित विज्ञान भवन में मंगलवार को आयोजित कार्यक्रम में देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने लोहरदगा के उपायुक्त डॉक्टर बाघमारे प्रसाद कृष्ण और उप विकास आयुक्त सह प्रभारी अपर समाहर्ता समीरा एस को भूमि सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया। भूमि अभिलेखों को पूर्ण डिजिटलीकरण में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले जिलों के लिए केंद्र सरकार ने भूमि सम्मान का शुभारंभ किया है। बता दें, वर्ष 2022-23 का पुरस्कार लोहरदगा जिले के साथ Jharkhand प्रदेश के नौ जिलों को मिला है, जबकि देश भर के नौ राज्यों के सचिव और अड़सठ जिला कलेक्टरों को उनकी टीम के साथ भूमि सम्मान 2023 का पुरस्कार राष्ट्रपति ने प्रदान किया। इसमें लोहरदगा जिला की ओर से उपायुक्त डॉक्टर बाघमारे प्रसाद कृष्ण, उप विकास आयुक्त सह प्रभारी अपर समाहर्ता समीरा एस और कार्यपालक दंडाधिकारी सह जिला पंचायती राज पदाधिकारी पवन कुमार ने यह सम्मान प्राप्त किया है। भोले बाबा का दुग्ध अभिषेक करने पहुंची गौ माता। मधुपुर अनुमंडल मुख्यालय का पंच मंदिर आस्था का केंद्र है। यहाँ हर दिन भक्तों का तांता लगा रहता है। बता दें, श्रद्धालु अपनी मनोकामना लेकर बाबा की पूजा करने के लिए आते हैं। इसके अलावा लोक कल्याण के लिए इस मंदिर में भक्तों द्वारा आदि परंपरा का निर्वहन आज भी किया जाता है। बारिश की मनोकामना के लिए पंच मंदिर के अमर कैलाश त्रिपुर धाम प्रांगण में स्थित शिव धाम में लोगों ने पवित्र सावन मास की दूसरी सोमवारी को भगवान भोलेनाथ को खुश करने के लिए परंपरा का निर्वहन करते हुए पूजा संपन्न की। इसके लिए गर्भगृह में गाय और बछड़े को ले जाया गया। इसके बाद गाय के थन से दूध की धारा सीधे शिवलिंग पर बहाकर मंत्रोच्चारण के साथ बाबा का दूध से अभिषेक किया गया। इसके पूर्ण श्रद्धालु रवि अग्रवाल सपत्नी को पुरोहित अमरनाथ मिश्रा, अक्षय मिश्रा एवं राम नरेश शर्मा ने संकल्प कराया। Jharkhand में सात दिनों तक होगी बारिश। बंगाल की खाड़ी में बने लो प्रेशर और उड़ीसा में आई चक्रवाती तूफान के कारण Jharkhand में मानसून सक्रिय है, जिसके कारण राज्य के कई जिलों में अच्छी बारिश हो रही है। पिछले 24 घंटे में राज्य के कुछ स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हुई, वहीं कुछ स्थानों पर भारी वर्षा भी हुई है। ऐसे में राज्य भर में मानसून की गतिविधि समान रही है।
बता दें, मौसम केंद्र Ranchi ने एक चार्ट जारी कर Jharkhand में अगले सात दिनों तक के मौसम का हालात बताया है। मौसम विभाग के मुताबिक आज से राज्य में कुछ स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना है। वहीं इस दौरान आसमान में बादल छाए रहेंगे और एक से दो बाद हल्के से मध्य दर्ज की वर्षा होगी। यह स्थिति 24 जुलाई तक रहेगी। Jharkhand के निजी स्कूल बिना आरटीई के मान्यता लिए नहीं शुरू कर सकेंगे दाखिला प्रक्रिया। राज्य के निजी विद्यालय बिना मान्यता लिए नामांकन प्रक्रिया शुरू नहीं कर सकेंगे। स्कूलों को पहले शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत मान्यता लेनी होगी, इसके बाद ही नामांकन शुरू कर सकेंगे। बता दें, केंद्रीय शिक्षा सचिव संजय कुमार ने सोमवार को राज्य के शिक्षा विभाग के अधिकारियों के साथ प्रोजेक्ट भवन में बैठक की। राज्य में अब तक सामान्यतः विद्यालयों में पहले नामांकन प्रक्रिया शुरू होती है, इसके बाद मान्यता के लिए आवेदन जमा करते हैं। स्कूल भवन के निर्माण व अन्य आवश्यक संसाधन होने के बाद विद्यालय मान्यता के लिए आवेदन जमा करेंगे। विद्यालय पहले आरटीई के तहत मान्यता लेंगे, इसके बाद नामांकन प्रक्रिया शुरू करेंगे। शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत कक्षा एक से आठ के तक विद्यालय को संचालन के लिए मान्यता मिलती है। विद्यालयों को मान्यता के बाद यू डैश कोड मिलता है। विश्व आदिवासी दिवस पर Jharkhand में होंगे कई कार्यक्रम। विश्व आदिवासी दिवस के उपलक्ष्य में Jharkhand में दो दिनों का भव्य और उत्कृष्ट महोत्सव आयोजित किया जाएगा। राजधानी में 9 और 10 अगस्त को Jharkhand आदिवासी महोत्सव 2023 शीर्षक से राष्ट्रीय स्तर का कार्यक्रम होगा। इसमें आदिवासी संवेदना, चिंतन, संस्कृति और परंपराओं की झलक मिलेगी। कल्याण विभाग ने आयोजन की तैयारियां शुरू कर दी है। विभागीय सचिव ने आदिवासी कल्याण आयुक्त के कार्यालय और रामदयाल मुंडा शोध संस्थान को पूरे कार्यक्रम का खाका तैयार करने का निर्देश दिया है। Jharkhand में तेरह पॉइंट दो नौ प्रतिशत घटी गरीबी। पिछले पाँच वर्षों में देश में उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा तथा राजस्थान में गरीबों की संख्या में सबसे अधिक गिरावट दर्ज की गई है। नीति आयोग की सोमवार को जारी रिपोर्ट राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक एक प्रगति संबंधी समीक्षा दो हज़ार तेईस से यह जानकारी मिली है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत में 2015-16 से 2019-21 के बीच 13.5 करोड़ लोग गरीबी से बाहर निकले हैं। बता दें, राष्ट्रीय स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर के तीन समान रूप से भारतीय आयामों में अभावों को मापता है। इन्हें 12 सतत विकास लक्ष्यों से जुड़े संकेतकों से दर्शाया गया है। नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार सरकार के स्वच्छता, पोषण, रसोई गैस, वित्तीय समावेशन, पेयजल और बिजली तक पहुंच में सुधार पर ध्यान देने से इस क्षेत्रों में महत्वपूर्ण प्रगति हुई है। किसान कम अवधि वाले धान की करे बुआई। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति सह मशहूर धान विशेषज्ञ डॉक्टर ओमकारनाथ सिंह और कृषि वैज्ञानिकों ने लगातार दूसरे साल मानसून की बेरुखी पर किसानों को सलाह देते हुए अपील पत्र जारी किया है। इसमें कहा गया है कि लंबी अवधि वाले धान की खेती का समय अब खत्म हो चुका है। खासकर एम टी यू सात जीरो दो नौ की खेती किसान अब न करे।
इसकी खेती ऊपरी जमीन पर होती है। मध्यम और निचली जमीन पर भी अब कम अवधि 90 से 110 दिन वाली किस्मों का चारा तैयार कर रोपाई करने के बजाय सीधे बुआई करें। इससे बेहतर उत्पादन हो सकता है। बुआई मतलब धान के बीज को सीधे लाइन से लगा दे। चारा तैयार कर रोपाई करने का समय निकल रहा है। हजारीबाग में सावन में प्रकट हुए भोलेनाथ। सावन का महीना शिव जी की पूजा एवं भक्ति के लिए महत्वपूर्ण होता है। भगवान शिव के मंदिरों में श्रद्धालुओं की भीड़ होती है। वे शिवालयों में शिवलिंग की पूजा करते हैं। धूप, दीप, फूल, बेलपत्र, बिल्वपत्र और गंगा जल से भगवान शिव की आराधना करते हैं। ऐसे में एक ऐसी खबर सामने आ रही है जिसे लोग चमत्कार मान रहे हैं। दरअसल हजारीबाग जिले के चौपारण मानगढ़ गांव में मंगलवार को तिरपन साल पुराना मंदिर का जीर्णोद्धार के दौरान शिवलिंग मिला है। शिवलिंग प्रकट होने की खबर क्षेत्र में आग की तरह फैल गई। देखते ही देखते बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं की भीड़ जुट गई। पूजा अर्चना भी शुरू हो गया है। धन्यवाद।